नमस्कार, UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में अभी हम चर्चा करने वाले हैं Neelakurinji पौधे के बारे में। केंद्र सरकार ने Neelakurinji को संरक्षित पौधे की सूची में शामिल करने का निर्णय लिया है। Mangala Devi और नीलगिरी पहाड़ियों के बीच फैला हुआ Neelakurinji पश्चिमी घाट का स्थानिक पौधा है। यह पौधा 12 वर्षों में एक बार फूल खिलने के लिए प्रसिद्ध है। भारत के पश्चिमी घाट की नीलगिरी पहाड़ियों में पाए जाने वाले Neelakurinji का वर्णन Sangam साहित्य में भी मिलता है। भारत सरकार के पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची 3 के तहत इसको संरक्षित पौधों की सूची में शामिल कर लिया है। अब इस पौधे को उखाड़ने, नष्ट करने या क्षति पहुंचाने पर पच्चीस हजार रुपये तक का जुर्माना और 3 साल तक की कैद हो सकती है। साथ ही अब Neelakurinji की खेती पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। केंद्र सरकार ने यह फैसला हाल ही में इडुक्की में हुई घटनाओं को देखते हुए लिया है। इडुक्की में कुछ समय पहले ही Neelakurinji के फूल खिले थे। इन्हें देखने के लिए बड़ी संख्या में पहुंचे पर्यटकों ने इडुक्की में Neelakurinji के पौधों को भारी नुकसान पहुंचाया। पश्चिमी घाट में Neelakurinji पौधों की लगभग 70 किस्मों की पहचान की गई है, लेकिन इनमें सबसे लोकप्रिय Neelakurinji स्ट्रोबिलियंथेस कुंथियाना है। Neelakurinji स्ट्रोबिलियंथेस कुंथियाना के फूल 12 साल में एक बार खिलते हैं। हालांकि इसके अलावा भी Neelakurinji की कई अन्य दुर्लभ किस्में पश्चिमी घाट क्षेत्र में पाई जाती हैं। केरल के इडुक्की और एर्नाकुलम जिले में फैले एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान को Neelakurinji के व्यापक रूप से खिलने के लिए जाना जाता है। एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान केरल का पहला राष्ट्रीय उद्यान भी है। एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान Neelakurinji के अलावा तमिलनाडु राज्य के राजकीय पशु नीलगिरी तहर के प्राकृतिक आवास के लिए भी प्रसिद्ध है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.